नमस्कार साथियों, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.
Rajasthan में लोकसभा चुनाव से पहले हनुमान बेनीवाल ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। आरएलपी बीजेपी का गठबंधन हुआ है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि हनुमान बेनीवाल के बीजेपी के साथ आने का असर क्या होगा और इसके पीछे का असली खेल क्या है। लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि दोनों के बीच क्या समझौता हुआ है। दरअसल इस समझौते के तहत नागौर सीट पर आरएलपी के टिकट पर हनुमान बेनीवाल चुनाव लड़ेंगे। यहाँ उनका मुकाबला कांग्रेस की ज्योति मिर्धा से है, यानी कि बीजेपी के सिटिंग एमपी और केंद्रीय मंत्री सीआर चौधरी का टिकट कट गया है बिना घोषणा के। नागौर के अलावा राजस्थान की बाकी 24 सीटों पर हनुमान बेनीवाल बीजेपी के पक्ष में प्रचार करेंगे। इसके अलावा हरियाणा और पश्चिमी यूपी में जाट बहुल क्षेत्रों में भी वो बीजेपी के लिए प्रचार करेंगे। अब सवाल उठता है कि हनुमान बेनीवाल का बीजेपी के साथ आने का असर क्या होगा। देखिए, नागौर के पास, नागौर से तो हनुमान बेनीवाल खुद लड़ेंगे। नागौर के पास अजमेर लोकसभा सीट है। यहाँ बीजेपी ने भागीरथ चौधरी को टिकट दिया है, जिनका मुकाबला कांग्रेस के रिजू झुंझुनवाला से है। इस सीट पर करीब ढाई लाख जाट वोटर हैं। ऐसे में यहाँ जाट वोटर पूरी तरह से हनुमान बेनीवाल के सपोर्ट में आने से, यहाँ हनुमान बेनीवाल का चुनाव प्रचार करने से वो बीजेपी के साथ आ जाएगा। लेकिन यहाँ एक खतरा भी है कि अगर कांग्रेस यहाँ मुकाबला जाट वर्सेस गैर जाट करवाने में कामयाब हो गई तो फिर ये पलड़ा कांग्रेस के लिए भारी हो सकता है। इसके अलावा पाली लोकसभा सीट पर भी इसका हनुमान बेनीवाल का असर पड़ेगा, जहाँ कांग्रेस ने बद्रीराम जाखड़ को टिकट दिया है। तो बीजेपी वहाँ हनुमान बेनीवाल से प्रचार कराएगी और जाटों को अपनी तरफ करने की कोशिश करेगी। क्यों? क्योंकि पाली लोकसभा क्षेत्र में ही जोधपुर की भोपालगढ़ विधानसभा सीट आती है, जो आरएलपी ने विधानसभा चुनाव में जीती है। मतलब साफ है, पाली लोकसभा क्षेत्र में कम से कम डेढ़ से दो लाख आरएलपी के वोटर हैं। तीसरा इसका असर सबसे ज्यादा बाड़मेर सीट पर होगा। विधानसभा चुनाव में यहाँ आरएलपी ने शिव, सिवाना और पचपदरा सीट पर काफी वोट बटोरे थे। मोटे तौर पर समझे तो बाड़मेर जिले में आरएलपी को सवा लाख के करीब वोट मिले थे। अगर वो बीजेपी के साथ शिफ्ट होते हैं तो कांग्रेस के मानवेंद्र सिंह के लिए यहां मुश्किल हो सकती है। तीसरा इसका असर बीकानेर में पड़ेगा। यहां कांग्रेस में एक बड़े जाट नेता थे रामेश्वर डूडी, लेकिन विधानसभा चुनाव में वो नोखा से चुनाव हार गए।
आरोप लगाए जाते हैं कि अशोक गहलोत ने ही चुनाव हरवाया ताकि मुख्यमंत्री बनने में उनको कोई तकलीफ न हो। और बीकानेर एससी के लिए रिजर्व लोकसभा सीट है, कांग्रेस ने मदन मेघवाल को मैदान में उतारा है तो बीजेपी ने अर्जुन राम मेघवाल को उतारा है। इससे यह तो साफ है कि हर जाति को वोट मेघवाल कैंडिडेट को ही देना है। अगर बेनीवाल प्रचार करेंगे तो जाट वोटर बीजेपी की ओर शिफ्ट हो जाएगा, जिसका फायदा अर्जुन राम मेघवाल को मिलेगा। चौथा असर जोधपुर लोकसभा सीट पर होगा। यहां कांग्रेस के वैभव गहलोत और बीजेपी के गजेंद्र सिंह शेखावत के बीच मुकाबला है। माली और राजपूत के बीच मुकाबला है। यहां के जाट युवाओं में बेनीवाल की अच्छी फैन फॉलोइंग है तो और यहां कई सीटों पर बेनीवाल ने एससी उम्मीदवार भी उतारे थे, जैसे शेरगढ़ से तगाराम भील एसटी, यानी कि बेनीवाल के साथ आने से जाट और एससी एसटी का भी बीजेपी को फायदा मिलेगा। लेकिन अब इसके पीछे का असली खेल समझिए। विधानसभा चुनाव से पहले बेनीवाल ने पार्टी बनाई, अड़सठ सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे, लेकिन कई चीजें शक पैदा करती हैं। पहला यह कि बेनीवाल ने हर जगह ऐसे उम्मीदवार मैदान में उतारे जो कांग्रेस को नुकसान पहुंचाए। एससी एसटी उम्मीदवार जो कांग्रेस का वोट काटे, जहां कांग्रेस ने जाट खड़ा किया तो वहां बेनीवाल ने भी जाट को टिकट देकर उनके वोट काटे। और तीसरी बात, बेनीवाल का चुनाव प्रचार और सोशल मीडिया पर उनकी IT cell Congress से भी मजबूत थी। बेनीवाल कांग्रेस से भी बड़ी बड़ी रैलियां करते थे। एक एमएलए के पास इतना पैसा कहां से आया? दरअसल ये सब बीजेपी का खेल था। कारण यह था कि बीजेपी को जाट वोट कम मिलता था। आप भी देखते होंगे कि 2014 के बाद बीजेपी ने कांग्रेस के वोट बैंक में ही सेंध लगा ली। एससी एसटी के वोट बड़ी संख्या में बीजेपी को मिलने शुरू हुए, जिससे यूपी में बड़ी जीत मिली। बीजेपी की रणनीति है कि हिंदू धर्म का उसे वोट मिले, चाहे वो किसी भी जाति का हो। ऐसे में राजस्थान में एक नई रणनीति तैयार की गई और ये रणनीति ये थी कि एक नया जाट नेता खड़ा किया जाए जो जाट समाज का कट्टर हो, केवल जाट समाज की बात करता हो। और पिछले पांच सालों में हनुमान बेनीवाल को बीजेपी ने पर्दे के पीछे से सपोर्ट किया, पैसा दिया। जैसे बेनीवाल ने एक बड़ी बड़ी रैलियां की। रैलियों में एक बात हमेशा सुनने को मिलती थी कि अशोक गहलोत ने जाट राजनीति को खत्म किया है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में परसराम मदेरणा को सीएम बनने से रोका और गहलोत खुद सीएम बने। फिर मदेरणा परिवार की राजनीति भी धीरे धीरे खत्म कर दी। 2008 में जाट नेता शीशराम ओला को सीएम बनने से रोका और गहलोत खुद सीएम बन गए और धीरे धीरे ओला परिवार की राजनीति भी खत्म कर दी। तो हुआ क्या? ऐसी बातें सुनने से जाट समाज का कांग्रेस से मोहभंग होने लगा और समाज बेनीवाल के साथ जुड़ने लगा। बेनीवाल की नई पहचान बनी असली जाट नेता। विधानसभा चुनाव से सिर्फ एक महीने पहले बेनीवाल ने पार्टी बनाई, लेकिन फिर भी राजस्थान में उसे करीब आठ लाख से ज्यादा वोट मिले। और यह खेल सिर्फ अमित शाह का था, वसुंधरा राजे को भी नहीं पता था। अमित शाह ने इसके लिए राजस्थान विधानसभा चुनाव हारने मंजूर किए, लेकिन गोटियां इस हिसाब से सेट की कि लोकसभा चुनाव तक समीकरण पूरे मोदी के पक्ष में हो जाए।
अब बीजेपी ने बेनीवाल को अपने साथ मिलाकर कांग्रेस के पूरे समीकरण ही बिगाड़ दिए। हो सकता है कांग्रेस।